राजस्थान में भाजपा और आरएलपी का गठबंधन पहले बना, फिर हनुमान बेनीवाल भाजपा से नाराज हो गए और अब एक बार फिर दोनों एक साथ नजर आ रहे हैं। हालांकि सियासत में ये सब चलता रहता है, लेकिन कितना असरदायक होगा ये बदलाव, जाने हमारे इस खास रिपोर्ट से।
राजनीति यानी ऐसा मैदान जहां कब कौन किस करवट बैठ जाए, कब कौन किसे पीठ दिखा जाए, कब कौन किसका साथ निभा दे, कोई नहीं कह सकता। कहा भी जाता है कि राजनीति में आज आप रंक हैं तो अगले ही पल आप राजा हो सकते हैं। राजनीति को अवसरों का खेल कहा जाता है। समय देखकर नेताओं का बदलना राजनीति में चलता रहता है। ऐसा ही कुछ नजर आ रहा है राजस्थान भाजपा में। विधानसभा चुनाव में भाजपा के साथ मिलकर चुनाव लड़ने वाली पार्टी आरएलपी के राष्ट्रीय संयोजक हनुमान बेनीवाल कुछ समय के बाद भाजपा से नाराज हो गए थे, या फिर कहें कि भाजपा के कुछ नेताओं से नाराज हो गए थे। लेकिन पिछले कुछ दिनों से जिस तरह से भाजपा का संगठन बदल गया है, साथ ही जिस तरह से नई-नई तस्वीरें सामने आ रही है, उससे ये तो साफ है कि बेनीवाल एक बार फिर भाजपा के हनुमान बनने जा रहे हैं। पहले हनुमान बेनीवाल की फोटो भाजपा के नए प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी के साथ सामने आई, तो वहीं राजेंद्र राठौड़ और लोकसभा स्पीकर ओम बिरला की मुलाकात के बीच हनुमान बेनीवाल की मौजूदगी ने भी खूब सियासी सुर्खियां बटोरी। इसी खास मुद्दे को लेकर चौक मीडिया के editor in chief Sushant Pareek ने वरिष्ठ पत्रकार विजय विद्रोही के साथ सियासी चौक में भी चर्चा की। आप भी देखिए।
दिल्ली से जो तस्वीर आई है, राजेंद्र राठौड़ पार्टी के वरिष्ठ नेताओं से वहां मिले हैं, मुलाकात में कई तरह की चीजों पर चर्चा हुई, लेकिन ओम बिरला के साथ मुलाकात के दौरान हनुमान बेनीवाल भी वहां दिखे। क्या आरएलपी वापस आ रही है चुनावी मैदान में बीजेपी के साथ? क्योंकि दिक्कत केवल जो है हनुमान को यहां पर मैडम से थी और वहां पर कुछ मसले थे जो शायद शॉर्ट आउट हो गए हैं अभी।
असली दिक्कत तो मैडम से ही थी।
हम्म।
और अगर वो वापस आ जाते हैं तो इसका मतलब क्या बीजेपी ने मैडम को बिल्कुल साइडलाइन कर दिया है?
हम्म। हम्म।
मैडम तो ये तो ये सहन कर पाएंगी क्या कि हनुमान बेनीवाल उनके रहते हुए पार्टी में आ जाए?
हम्म। हम्म।
मुझे नहीं लगता।
पहले भी रहते हुए गठबंधन में आ ही गए थे।
नहीं तो उसके बाद झगड़े तो हुए थे और उसके बाद वो लोकसभा चुनाव की बात थी, वो तो लोकसभा चुनाव की बात थी और पार्टी ने वो सीट एक तरह से समझौते में वहाँ दे दी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मुझे लगता है राजेंद्र राठौड़ दिल्ली गए होंगे, ओम बिरला जी से मिलने लोकसभा में इनको खबर लग गई होगी, शिष्टाचार वश हो सकता है मिलने आ गए हो सकता है।
हम्म। हम्म।
मैं, मैं कहा हाँ,
नहीं, आरएलपी अगर आती है तो फर्क पड़ता है क्या आपको लगता है बीजेपी के साथ?
ये तो देखो हनुमान बेनीवाल को तय करना पड़ेगा, फर्क तो पड़ेगा।
हम्म।
और चूंकि बीजेपी की जीत की संभावनाएं ज़्यादा है और ऐसे में आगे के लिए भी व्यवस्था हो जाएगी, कुछ मंत, उनके समर्थकों को कुछ मंत्री पद भी मिल सकते हैं, तो वो वो भी फायदा है उनको।
हम्म। लेकिन वही फिर सीटों का समझौता और वो पेज, उस पर एक लंबी बातचीत होगी।
देखिए, मुझे लगता है कि अगर बीजेपी की कोशिश ये होगी, जो मुझे लगता है कि अगर हनुमान बेनीवाल पेशकश ऐसी करते हैं या इस तरह का, तो वो कहेंगे कि आप अपनी पार्टी खत्म करो, मर्ज करो।
हम्म। हम्म। हम्म।
पहली शर्त वो रखेंगे, मर्ज कर जाओ।
देखिए, हनुमान बेनीवाल इस बात पे किसी तौर पर तैयार नहीं होंगे।
अब हनुमान बेनीवाल के आने से राजस्थान भाजपा और राजस्थान की सियासत में कितना बदलाव होगा या फिर आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा और आरएलपी का गठबंधन किस तरह की तैयारी करेगा, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन ये तय है कि अगर दोनों साथ आए तो कांग्रेस के लिए भी चुनौती बढ़ने वाली है। जयपुर से राजस्थान चौक की रिपोर्ट।